Soyabean carbohydrate, isoflavones, fats, vitamins और मिनरल्स का एक बहुत अच्छा स्रोत है। इसमें बहुत अधिक मात्रा में अच्छी क्वालिटी का प्रोटीन उपस्थित होता है। सोयाबीन से कैल्शियम मिलता है, इसके साथ साथ आयरन, मैग्नीशियम और पोटेशियम का ये बहुत अच्छा स्रोत है। सोयाबीन में बहुत कम मात्रा में सैचुरेटेड फैट होता है, संतृप्त वसा होती है, लेकिन यह प्लांट्स के केस में देखा जाए तो ओमेगा थ्री फैटी एसिड का बहुत अच्छा स्रोत है, क्योंकि आमतौर पर पौधों में ओमेगा थ्री फैटी एसिड नहीं देखा जाता, पर सोयाबीन ईपीए और डीएचए जैसे ओमेगा थ्री फैटी एसिड का एक बहुत अच्छा स्रोत है, जो आपके दिमाग के डेवलपमेंट के लिए, ब्रेन के लिए और आँखों के लिए बहुत ज़रूरी फैटी एसिड है। सोयाबीन में कोलेस्ट्रॉल नहीं होता, इसलिए आपको इससे खतरा तो नहीं है, बल्कि इससे फ़ायदा है, क्योंकि सोयाबीन में ब्लड कोलेस्ट्रॉल को कम करने जैसे गुण होते हैं। सोयाबीन में आइसोफ्लेवोन्स भी होते हैं, जैसे कि जेनेस्टीन और डेडजीन। तो ये आइसोफ्लेवोन्स प्रोस्टेट कैंसर और ब्रेस्ट कैंसर के खतरे को कम करते हैं, कई कार्सिनोमास को ठीक करते हैं, तो कैंसर को रोकने का भी काम करता है। साथ ही यह ऑस्टियोपोरोसिस को, यानी बोन्स का, बोन्स के मिनरलाइजेशन के प्रोसेस को काफ़ी धीमा करता है। ऑस्टियोपोरोसिस बोन्स के भुरभुरेपन को या कमज़ोर होने को ये रोक देता है और हड्डियों को मजबूत बनाता है, क्योंकि इसमें कैल्शियम भी होता है। FDA, Food and Drug Administration, United State of America, वहाँ की स्टडीज़ उन्होंने ये बताया कि सोयाबीन काफ़ी हद तक कोरोनरी हार्ट डिजीज़ को कम करता है, रिड्यूस करने का काम करता है। इसलिए हार्ट, दिल से संबंधित बीमारियाँ सोयाबीन खाने से काफ़ी हद तक कम हो जाती है। इस बात का एक प्रूफ जापानीज़ लोगों ने बहुत पहले ही इस चीज़ को रियलाइज़ किया और वो टोफू खाते हैं, सोयाबीन कर्ड जो सोया मिल्क से बनाया जाता है। तो उन लोगों को आप अगर स्टडी करेंगे तो जापानीज़ और चाइनीज़ लोगों में ज़्यादा हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम या कैंसर नहीं होता, क्योंकि वो पारंपरिक रूप से सोयाबीन को अपने खाने में, अपने आहार में शामिल करते हैं रोज़ाना बेसिस पे।